Three chapter seeds and seeds. Answer there are 15 question in in the in this test which each question having around four answers choices. यहाँ पे जो है पंद्रह क्वेश्चन है, एक टेस्ट है आप लोगों का, जिसमें आपको इन पंद्रह प्रश्नों के उत्तर देने हैं और चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फोर अल्टरनेटिव क्वेश्चन हैं। तो पहला क्वेश्चन है question number one, which of the following is not a milk product. दूध का बना हुआ इसमें से जो ये नीचे बने हुए उत्पाद हैं उनमें से जो दूध से नहीं बना है। नंबर वन आइसक्रीम दूध से बनी होती है, curd made from milk, cheese made paneer, curd दही, चीज पनीर, ये सब दही, पनीर, आइसक्रीम इत्यादि सभी दूध से बने होते हैं। लेकिन पिज्जा जो है वो इन चीज़ों से नहीं बनता, दूध से नहीं बनता, तो इसलिए पिज्जा इसमें ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। Second question, the food item shows below in mainly obtained from, जो नीचे दिए हुए पदार्थ हैं ये कहाँ से प्राप्त होते हैं? जैसे इसमें दिख रहा है दूध, दही, मक्खन, मिल्क, कर्ड, चीज, बटर इत्यादि जो कुछ भी दिखाई दे रहा है ये प्लांट्स से तो प्राप्त नहीं होता, प्रोटोजुआ से भी प्राप्त नहीं होता, कोशी एक कोशिकी जंतुओं से, बोथ प्लांट एंड एनिमल्स और पौधों और जानवरों दोनों से भी प्राप्त नहीं होता। तो एक इसका केवल एक ही उत्तर बी जो है वो सही है, एनिमल्स से, क्योंकि दूध हमें मिल्क जो है हमें उससे केवल जानवरों से प्राप्त होता है। Question number third, cereals are rich source of, अनाज जो है वो उसमें बहुत बड़ी मात्रा में क्या होता है, उसमें प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, विटामिन होता है, फैट्स होता है। हम जानते हैं कि प्रोटीन इसमें केवल कार्बोहाइड्रेट्स होता है, अनाजों में कार्बोहाइड्रेट, कार्बो चाहे गेहूं चावल कोई भी चीज़ है, जौ बाजरा, ये सब अनाजों से हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, people living in coastal areas, समुद्र तटीय क्षेत्रों में रहने वाले रहते हैं जो लोग, वो क्या खाते हैं? वो व्हीट, पल्सेज एंड राइस, गेहूं, दालें और चावल खाते हैं। दूसरा है मेज एंड बाजरा, मक्का और बाजरा खाते हैं। तीसरा है sea part, rice meat of goat, चावल और बकरी का मांस। डी है राइस एंड फिश, तो ये उत्तर ज़्यादा सही लग रहा है, डी राइस एंड फिश, चावल और मछली, क्योंकि समुद्र तटीय क्षेत्रों में मछली बहुत तेरी मात्रा में मिलती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में, इसलिए राइस और फिश जो है वो सही उत्तर है। Question number five, which of the following is a vegetarian food item although obtained from animals. कौन सा शाकाहारी भोजन है जो कि हमें पशुओं से मिलता है। पशुओं से हमें मीट मिलता है तो वो शाकाहारी नहीं है, मांसाहारी मांसाहारी है। मिल्क दूध ही केवल एकमात्र है। चिकन मुर्गी मुर्गी का जो मांस होता है उसको चिकन कहते हैं। एग अंडा होता है, मीट तो किसी भी एनिमल का होता है, लेकिन मिल्क जो है वो एकमात्र शाकाहारी भोजन है। तो करेक्ट आंसर है milk. The image shown below are called. आप यहाँ पर देख रहे हैं जैसे मिर्च है और दूसरे मसाले इत्यादि दिखाई दे रहे हैं, तो इसे इस इमेज को क्या कहते हैं? क्या इसे फल कहते हैं? A fruits, B spices, C vegetables, D dry fruits. Dry fruit तो है नहीं, वेजिटेबल भी नहीं है, फ्रूट्स भी नहीं है, ये स्पाइसेज यानी मसाले हैं। Question number seven, pulses are rich source of. दालें जो है उनमें बहुत अधिक मात्रा में क्या होती है? तो उनमें रोगेज रोगेज यानी चारा होता है, फाइबर होता है, मिनरल्स होते हैं या प्रोटीन होता है। तो दालों में सबसे ज़्यादा मात्रा में जो होता है वो हम पोषक तत्वों में से कह सकते हैं कि प्रोटीन सबसे अधिक मात्रा में होता है। Correct answer. Question number D है processed food like breads, burger burgers, pizza and jams are rich in. इनमें क्या होता है? जो फूड हो है, ब्रेड है, बर्गर है, पिज्जा है और जैम आदि में सबसे अधिक मात्रा में ये अनाजों से बनी हुई चीजें हैं। तो इनमें अनाजों में कार्बोहाइड्रेट अधिक मात्रा में होता है, तो ना तो इसमें फैट्स है, ना विटामिन है, प्रोटीन्स नहीं, केवल एकमात्र कार्बोहाइड्रेट जो है ऊर्जा दे, देने वाला भोजन है वो सबसे अधिक मात्रा में होता है। इसलिए correct answer D, carbohydrates. Question number nine, carrot, tomato and potato are. गाजर, टमाटर और आलू क्या हैं? सोर्स ऑफ फैट है A, B source of glucose है, सी वेजिटेबल्स हैं और डी फ्रूट्स हैं। सभी जानते हैं कि ये सब फ्रूट्स के नेम है, carrot, tomato and potato are. तो करेक्ट आंसर वेजिटेबल्स है, सब्जियां। Question number ten, washing of cut और पील्ड फ्रूट्स। धोने से, काटने से या छीलने से फलों और फलों को अगर हम धोएं, काटें और छीलें तो उससे उन वेजिटेबल्स में लो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो है, फल और सब्जियां में लूज सम, क्या उनकी क्या चीज की हानि होती है, क्या चीज की कमी होती है, उन्हें काट कर, उन्हें छील कर या धोकर उनका क्या चीज, प्रोटीन की मात्रा चली जाती है, विटामिन चली जाती है, फैट्स या मिनरल्स। तो सब्जी और फलों में जो है हम सभी जानते हैं कि उनमें विटामिन्स होते हैं, अगर हम उन्हें काट के धोएं तो उनके विटामिन्स जो है वो कम हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, we get sugar from. हमको चीनी सबसे अधिक मात्रा कहाँ से मिलती है? बीट रूट से यानी शकलकंद से, शुगर केन गन्ने से, कैरेट गाजर से या रेडिश मूली से। तो शुगर केन जो है, शुगर की केन है जो, यानी गन्ना, उसमें से हमें सबसे अधिक प्राप्त होता है, इसलिए करेक्ट आंसर शुगर केन है। Which components of food do not provide energy nor help in growth कौन सा फ़ूड आइटम ऐसा है जो हमें ना तो जिससे हमें एनर्जी मिलती है और नहीं उससे हमारी ग्रोथ होती है। तो कौन सा है? जैसे फैट है, फैट से हमें जो है एनर्जी मिलती है, प्रोटीन से हमें ग्रोथ मिलती है, ग्लूकोज से भी हमें एनर्जी मिलती है, लेकिन रोगाज, रोगेज ये जो है, ये चारा है, इससे हमें ये सब चीज़ें नहीं प्राप्त होती हैं, तो चारे से नहीं मिलती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर डी है, फैट प्रोटीन ग्लूकोज इनसे हमें कुछ ना कुछ प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, plants products shown below are called. जो नीचे आपके सामने जो भी प्लांट्स से पैदा होने वाली जो उत्पाद हैं वो नीचे दिखाए गए हैं, उन्हें क्या कहते हैं? फ्रूट्स कहते हैं, वेजिटेबल्स कहते हैं, स्वीट्स कहते हैं या क्रॉप्स कहते हैं। तो ये सारे फ्रूट्स दिए हैं, फ्रूट्स हैं ये। ये आंसर इसका करेक्ट है। बाकी ये सब्जियां इसमें नहीं है, मिठाइयाँ नहीं है और फसलें नहीं है, केवल इसमें फ्रूट्स है, तो फ्रूट्स इसका ए करेक्ट आंसर है। Question number fourteen, which components of food is required in highest amount? Which कौन सा ऐसा भोजन का ऐसा अवयव है जिसमें सबसे अधिक मात्रा में होता है? प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे अधिक मात्रा में क्या मिनरल्स होते हैं या फैट्स होते हैं? सबसे अधिक मात्रा में कौन सा भोजन का तत्व है जिसमें सबसे अधिक मात्रा में होता है भोजन के, भोजन में सबसे अधिक मात्रा किसकी होती है? करेक्ट आंसर है कार्बोहाइड्रेट की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, main source of eggs are. Eggs के मेन सोर्स क्या मिलता है? एग्स कहाँ से मिलता है हमें? सबसे अधिक मात्रा में एग्स हमें क्या मुर्गी और मेढक से मिलता है? क्या मेढक के अंडे खाते हैं? नो। हैन एंड डक, मुर्गी या बतखों से। सी हैन एंड क्रो, कौवे के अंडे को तो नहीं, कोई नहीं खाता, मुर्गी और कौवा लिखा है। डी डक एंड फ्रॉग, यानी बतख और मेढक। तो सही उत्तर होगा बी, क्योंकि हम हैन और डक दोनों के ही अंडे जो हैं वो लिए जाते हैं, बाकी ये अंडे अन्य की जानवरों के इस्तेमाल नहीं किए जाते हैं, जैसे फ्रॉग है, क्रो है, इनके अंडे नहीं खाते। तो सही उत्तर जो है वो बी है, correct answer hen and duck. तो ये पर्याप्त है, इसको आप read and write and learn. Thank you.